असलाम वालेकुम दोस्तों दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल में आज मैं आपको बताने जारी हूँ एक ऐसा नक्ष जो आपकी मदद करेगा अपनी महबबत को पाने में जी हां और आपको इस नक्ष में क्या करना है कि सिर्फ कागस पर नाम लिखकर का आसान है बस आपको क्या करना है ध्यान से इस विडियो को देखना है और जो मैं आपको बता रही हूँ उसी तरह से आपको इसे करना है क्योंकि अगर आप इसकी चाल बदल देंगे जैसी इस नंबरों की चाल होती है उस नंबर के हिसाब से ही आपको उसका हल मिलता है और अ से पहले तो आपको एक कागस चाहिए होगा इस तरह से आप एक कागस ले लीजिए सादा कागस आपको लेना है लकीरों वाला कागस नहीं होना चाहिए यह काम आपको करना है कि कागस आप कोई भी ड्रॉइंग की किताब में से ड्रॉइंग की कॉपी में से आप ले सकते हैं लानों वाला कागस बिलकूल ना ले इस तरह से दोनों तरफ से खाली कागस आपको लेना है, मारकर आपको एक लेना है कोई भी मारकर आप ले सकते हैं, लाल, काला, जिस भी डिय ज Depois कर लें की गर पे हो आप उस मारकर का इस्तपर सकते हैं आपको और उसके बाद नक्ष बनाना शुरू करना है इस तरह से इसको बनाना है आपको पहले एक box बना लेना है पूरा इस तरह से बना लेजे और उसके बाद आपको इसके बीच में एक लाइन ऐसे डालनी है यहाँ पर एक और लकीर खीचनी है और यहाँ पर एक और लकीर और उसके बाद बीच में इसको इस तरह से बंद भी करना है, यह आप देख सकते हो, इसमें टोटल 12 खांचे हैं, जो हमने इसमें बनाए हैं, बलकि अभी इसके अंदर ऐसा हो रहा है, कि अगर आप इसको बनाते हैं, तो जैसे अभी मैंने अपको दिखाने के लिए जो लेकिन आपको उस समय जब आप बना रहे होंगे तो ध्यान से बनाना है कोई भी खांचा एक दूसरे से छोटा नहीं होना चाहिए बड़ा नहीं होना चाहिए सब बिल्कुल सही तरीके से होने चाहिए और दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा कि आपका जो भी आपका जो वजय है वो बिल्कुल जाइज होनी चाहिए किसी भी नाजाइज वजय के लिए आप इसका उपयोग बिल्कुल ना करें क्योंकि ये साफ दिल से अगर किया जाए तो इसका असर दो दिन के अंदर अंदर आपको दिखता है अगर आप सच में अपने जाइज मसले को हल करना है और जहां पर जो लिखा होगा आपको वही चीज वहां पर लिखनी है तो सबसे पहले यहां से शुरू करते हैं यहां पर आपको 12 लिखना है उसके नीचे आएंगे तो यहां पर आपको 7 लिखना है और नीचे आएंगे तो यहां पर 9 लिखना है यहां पर लिखना है दो फिर यहां से शुरू होगा फिर से यहां पर आएगा 13 यहां पर आएगा 24 यहां पर आएगा 17 और यहां पर आएगा 8 इस तरह से आपने दो लाइने भर दी उसके बाद तीसरी लाइन पर जाते हैं तो यहां पर आपको लिखना है एक और उसके बाद आपको यहां पर लिखना this । ए पर लिखना wrath रीमी नाम रीएल नेम आपको उनका लिखना है अगर उनका पट नेम और घर पर उस नाम से भुलाया जाता है वह नाम आपको नहीं लिखना है दिए वह लड़के नाम क्या है आपको यहां पे लिखना है बिन और नीचे लिखना है आपको अपना नाम प्रेमी का का नाम हूँ है यहां पर आपको लिखना है बिन्ते आप देख सकते हो इस तरह से आपको यह लिख देना है यहाँ पर अब आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो भी लड़का है अगर मान लो आप अपने लिए अपने प्रेमी का नाम यहाँ पर लिखते हैं तो यहाँ पर पहले आपने सबसे उपर लिखा अपने प्रेमी का नाम नीचे लिखा अपना नाम इसी तरह से अगर कोई लड़का है वो इसको कर रहा है तो आपको ये चीज का ध्यान रखना है कि हमेशा लड़की के नाम के आगे आपको बिन लिखना है और लड़के के नाम के आगे आपको बिन लिखना है इस तरह से जब आप इसे लिख ल ने के बाद आपको क्या करना है कि आपको इसको जलाना है जी हां दोस्तों उसके बाद आपको इस कागस को जलाना है और इसका एक और मैं आपको एक और चीज बता देती हूं आप चाहें तो इसको कहीं पर लिख भी सकते हैं चाहें तो आप विडियो का स्क्रीन शॉट ले ल रातों तक आप इसे करेंगे ठीक है जयारा रातों तक आपको इसे करना है लेकिन आपकी जो आपका जो मसला है आपकी जो समस्य वो चिर्फ आपको डो को करना है। तो आप इसे नोट कर लीजे कि आपको ग्यारा रातों के लिए इसको करना है और रात के नौ बजे ही करना है मतलब आट से दस के बीच में आप कभी भी कर सकते हैं लेकिन रात में ही करना है और एक बात का और ध्यान रखें कि जब आप इस नक्ष को बनाएं तो आपको इसे तुरंट जला देना है जला कर जो इसकी राख निकलेगी उसे आप कहीं पर समाल के रख लीजे अगली सुबह आपको इसे बहते वे पानी में बहा देना है अगर आपको बहता वे पानी ना मिले आपके घर के आसपस तो आप ये भी कर सकते हैं कि किसी सूनसान जगे पर जाकर आप मिट्टी में उस राख को डाल सकते हैं उसमें कोई समस्या नहीं है इस तरह से आप इसे 11 रातों तक जरूर कीजिएगा आपकी समस्या जो है आपका जो मसला है वो हल हो जाएगा और मेरे वीडियो की कमेंट बॉक्स में आप अपना नाम लिख के मुझे जरूर बताईएगा जिससे मुझे पता चलेगा कि कौन लोग हैं, कौन भाई लोग हैं कौन सी बहने हैं जिन्होंने इसको ट्राइ किया और उन्हें इसका फल मिला अपना नमबर बिल्कुल मत लिखिएगा वहाँ पर अगर आप किसी बारे में बात करना चाहते हैं तो आप हमारे नमबर पर कॉल करके बात कर सकते हैं तो आज का हमारा वीडियो आपने देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया